हेलो एवरिवान वल्कम तो माई चैनल यह देखे फ्रेंड्स आज मैं टू कलर से राउंड शेप में बहुत ही प्यारा सा आपको डिजैन बनाना सिखाऊंगे यह बिल्कुल ही आसान है बनाने में और इसके लिए देखे मैंने यहाँ पे नो नमबर की निडल्स का मैंने यू यह देखिए सबसे पहले हम इसमें फंदे बिल्कुल यह आपको सिम्पल तरीके के बताऊंगी फ्रेंड्स सही जैसे आपको डालने आते हैं वैसे भी डाल सकते हो, यह देखिए एक नोट से हो गया यह देखिए दो तेन चार पांच छे साथ आठ नौ दस इसी तरीके से मैं इसमें 20 फंदे और डाल लेती हूँ जहीं से तीन फंदे मैं इसमें डाल लिये हैं तीन फंदे डालने के बाद हम इसमें यही से फस्ट रो से हम अपना डिजाइन स्टाट करेंगे तो ध्यान से देखिए देखिए दो तीन तीन-तीन का फ्रेंट्स मैंने इसमें पेर बनाया हैं आप अगर बीस फंदे डालो तो आप इसमें दो-दो का भी पेर बना लीजिए चालिस फंदे डालो तो चार-चार का पेर बना लीजिए मैंने तीस डाले तो तीन फंदे मैंने इस साइड यह बिना बने छोड़ दिए आगे से हम यह बना लेंगे हमारी उन्टी साइड है यह सीधी साइड है आगे देखिए अगर आपको साइड यह बनाना है तो फ्रेंड्स आपमें बता दीजिए वह भी मैं आपको बता दूझे कि साइड यह इस डिजाइन को हम कैसे बनाएंगे पूरी रो हमने ऐसे ही उल्टी-उल्टी बना के कम्प्लीट करनी है लास्ट में इस साइड भी हम तीन फंदे छोड़ देंगे तीन फंदे स्टार्टिंग में छोड़ दे थे और तीन हम यह लास्ट में छोड़ देंगे और हम यहीं से बापस मुड़ जाएंगे यह पूरी रो में ऐसे ही यहां तक बनाऊंगे तीन फंदे से पीछे-पीछे यहां तक बनाऊंगे यह देखिए तीन फंदे तक हम पीछे-पीछे बनाएंगे यह तीन फंदे हम नहीं बनाएंगे जो भी हम फंदे छोड़ते जाएंगे तो सीधी साइड से वह हमें छोड़ने हैं अब देखिए इस साइड से भी एक दो टीन की तीन संथे मैं ने छोड़ों यहाँ से मैं मैं सेकंड कलर लगाऊंगे यहां से देखिए कि इसको हम आप यहां पे इसकी नोट लगा लीजिए या इसे ही थोड़ा सा इसको आप अंदर दबा लीजिए पूरा हम ऐसे ही अंदर इसको सेट कर देंगे यह पक्का तो यह हो गया है अगर आप चाहो तो इसको बाद में फिनिशिंग करो हो जब सीजर से कोई अगर थोड़ा पोत रह जाए थ्रेड तो इसको आप काट दीजिए यह देखिए पूरा अंदर हमने इसमें सेट कर दिया कि देखिए तीन फंदे हम इस साइड भी फिर से छोड़ते हुए राइट साइड से हम इस रोको ऐसे ही बनाएंगे इस साइड भी अगर्वी ठोड़स। इस साइड भी तीन फंदे चोड़ेंगे राइट इसकी हम चार रो बनाएंगे आप दो रो भी बना सकते हो इसकी फ्रेंड्स मैंने आपे नीचे दो रो इसलिए बनाई हमने फंदे डाल ले थे और जब हम इसका लास्ट बनाएंगे तो हम इसका यहीं पर एंड करेंगे इसलिए ने तो यह चोड़ी यहाँ पर ज्यादा लाइन बन जाती पिंक की इसलिए नीचे मैंने दो रो बनाई थी अब देखिए इस साइड भी यह फंदे हमने ऐसे ही छोड़ दिये दोनों साइड वाइट के हमारे तीन तीन फंदे छूट गए देखिए इस साइड भी यह छोड़ दिये अब यहाँ से इसी कलर को हम लगाएंगे यह देखिए छे फंदे हमारे इस साइड हो गए वाइट के तीन फंदे और छोड़ दिये छे इस साइड हो गए यह देखिए छे फंदे मेरे यह बीच में बच गए तहां से देखिए यह फंदे हम नहीं छोड़ेंगे इनको हम ऐसे ही बनाएंगे जो बीच का डिजाइन है इसमें हम यह चार रो ऐसे ही बनाएंगे बहुत सुन्दर इस डिजाइन के लुक आएगे यह देखिए यह सिदे साइड से यह रो और हम इसी तरीके से बनाएंगे हाफ कली हमारी बन गई है यह देखिए अब आ गए हम उल्टी साइड इस साइड से देखिए यहां से हम यह वाइट कलर लगाएंगे द्यान से देखिए आप एक दो तीन चार पाँच छे और यह आगे के भी हम फंदे ले लेंगे उससे पहले अगर आपको गैप लगे तो आप ऐसे गैप को बढ़ लीजिए यह देखिए तीन खंदे हमने साइड से ले लिए और यहां से ऐसे मूड जाएंगे अब इस साइड से भी हमने तीन फंदे इसमें लेने हैं उससे पहले देखिए अगर आपको यहां पे गैप लगे तो आप ऐसे फंदा उठाईए देखिए एक फंदा हमने बीच में से उठा लिया है और इसमें हम ऐसे यह हमने दो का एक करना है और यह दो फंदे और हम इस साइड से ऐसे ले लेंगे यह देखिए एक दो और यह तीसरा फंदा हम इसके साथ दो का एक कर देगे यह देखिए इससे हमारा यहां पर गैप खतम हो जाएगा यह देखिए तिन तिन फंदे हमने जैसे छोड़े थे ऐसे ही दोनों साइड से हमने इसमें एड करने हैं यह देखिए इस साइड से फिर से हम इसमें ऐसे एड कर लेंगे यहीं से हम मूड जाएंगे यह देखिए ऐसे हमारे डिजाइन की लुक आएगे सिधी साइड से भी हम इसको ऐसे ही बना के कंप्लीट करेंगे देखिए बहुत सुनदर इसकी शेक बनी है जितने भी आपके पास फन दे हो आप इसी तरीके से उसको बनाईएगा बनाने का तरीका बिल्कुल सेम है देखिए आगे हमारे वाइट फन दे तो इस साइड से भी आप इनको ऐसे एड कर सकते हो यह तरीका भी दूसरा है, इस side से भी add कर सकते हो, लेकिन दूसरी side से हम दूसरा color लगाएंगे, तो आप ऐसे भी इसको बना सकते हो अब हम पलट लेंगे, यहां से अब हम अपना यह दूसरा color लगाएंगे ये ये देखिए तीन फंदे हमने इसमें ले लिये हैं वाइट के तो अब हम ये कलर लगा लेंगे एक कलर के मैंने इसमें चार-चार रो बनाई है सिम्पल तरीका फ्रेंड जितने फंदे आप जैसे छोड़ोगे अगर आपने तीन-तीन का पेर बनाया तो तीन-तीन फंदे दोनों साइड से छोड़ना दो-दो का बनाओगे तो दो-दो फंदे छोड़ना और इसी तरीके से मैंने एक कलर की चार-चार रो बनाई है किसी तरी केसे आप बनाऊगे तो बहुत सुंदर बनेगा यह देखिए तीन फंदए हमने इस साइड से लेने हैं उससे पहले हम अपना गैप खतम करेंगे कि दो का एक कर देगी जब भी फंदा उठाओ तो दो का एक करना मत भूलिए आप यह देखिए तीन फंदे हमने एड़ कर लिए तीन हमारे लास्ट में बच गए दूसरी रोहा हमारी इस कलर किये फूर्टी साइड से हमने इसमें कलर लगाया था यह देखिए अब इस साइड से भी हमने यह लेने हैं तीन फंदे तो ऐसे हम उसी कलर का फंद आप उठा के दो काई कर देजिए यह देखिए इस साइड से हमने इसमें एड कर लिए और यहीं से प्लट जाएंगे लास्ट के हमारे अब इसमें तीन तीन फंदे दोनों साइड बचे हुए हैं तो देखिए गा इस साइड के हमारे सारे फंदे हमने इसमें ले लिए हैं इस साइड के बचे हुए हैं इस साइड के भी हमने इसमें एड कर लिए इस साइड के भी हो गई दो रो हमारे ये हो गई है तो निशोरी तीन रो हो गई है ये हमारे चोथी रो है इसमें हमारे डिजाइन कंप्लीट हो जाएगा जो हमने दो एक कलर की चार चार रो बनाई है ये देखिए अंदर की कली हमारी कंप्लीट हो गई फ्रेंड्स बड़ी चोटी आपको जितनी भी बड़ी चोटी बनानी है जैसे भी तरीका बिल्कुल सेम रहेगा इसे तरीके से आप इसे बना लीजिए बहुत संदर इसकी लूख हो और ये अलग-अलग कली अलग-अलग कलर से भी आप इसे मुल्टी कलर से भी बना सकते हो मैंने इसमें दो कलर का यूज किया है आप अपनी पसंद से इसमें इस डिजाइन में आप जितने भी कलर लगाना चाहू लगा सकते हो तो यह देखिए अब हमारे सारे इफंदे बन गई है और यह कली हमारे ऐसी बनके आई आई आप देखिए यहां से इफनेट सामने उपर का इसमें फ्लावर बनाना है तो देखिए और भी अभी एपकली खुलेगी इसकी शेप आएगी तो आप देखिए इसको आप ऐसे टाइट करतीचिए तो थोड़ा से थ्रेड को आप ऐसे अंदर दबा दीचिए यह देखिए तीन चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा हाफ फंदे जितना भी फ्रेंड्स आप इसमें फंदे डालो हाफ फंदे पे हम उपर फ्लावर बनाएंगे इसमें हमने अपना इसमें कलर लगा लिया है उपर के फ्लावर में भी हम एक कलर से चार चार रो बनाएंगे यह देखिए किनारे वाले फंदे को फ्रेंड्स आप ऐसे सिधा बनाएंगे इससे बहुत ही प्यारी इसकी फिनिशिंग आएगी आप देखिए इसको इस साइड से ऐसे उतार लेंगे आप देखिए दो, तीन, चार, पांच, छे, देखिए छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा तेरा फंदे बनाएंगे दो फिर से छोड़ देखिए एक कलर से जैसे हमने निचे बनाई है चार-चार रो इसी तरीके से हम चार-चार रो इसमें बनाएंगे तो हमारी ये दो-दो धारी बन जाएंगे किनारे का फंदा हम नागा पीछे करके इसको हम सिधा बनाएंगे पलट लेंगे आप देखिए इस साइड से यहां से हम दूसरा कलर लगाएंगे देहन से देखिए इसको आप ऐसे टाइट कर देजिए देखिए दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा दो फंदे हम फिर से छोड़ देंगे इसी तरीके से हम कलर चेंज करते हुए तो दो फंदे छोड़ती हूँ मैं उपर तक बना लेती हूँ बिल्कुल इसी तरीके से बनाना एक कलर से हमने चूर रो बनानी है तो मैं इसे थोड़ा सा बना लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगे ये देखिए, हाफ फिलावर हमारा ये बन गया, दो दो करके मैंने सारे फंदे छोड़ लिए है ये देखिए, अब हम क्या करेंगे, जैसे हमने फंदे छोड़े हैं, ऐसे ही हम इनको बनाएंगे ये देखिए, और जो जिस कलर का फंदा होगा, उसी कलर से हमने बनाना है ये दो हमने इसमें बना लिए, यहीं से वापस मुट जाएंगे यह देखिए अब देखिए आगे हमारे वाइट है और हमारी ये दो लाइन हमारी ये बन गई हैं आप देखिए यहाँ से हम वाइट लगा लेंगे एक, दो, तीन, दो फंदे हम आगे से लेंगे उससे पहले फ्रेंड्स हम वाइट फंदे उठाएंगे और अपना गैप खतम करेंगे बिल्कुल आपने ऐसे लाइन से लाइन मिलानी हैं यह देखिए दो फंदे हम बनाएंगे दो हम अगली बार बनाएंगे और यहीं से हम वापस मुख जाएंगे इनारे वाले फंदे को हम ऐसे सिधा बनाएंगे पिर से देखिए इसको उतार लेंगे और जब हम यह बनाएंगे तो फ्रेंड्स स्थ्रेड को आप ऐसे ऊपर लेके आईएगा अब यह देखिए यह हमारे पाच फंदे हो गए अब दो हम आगे से लेंगे उससे पहले फिर से हम ऐसे बीच में से इजली फंद आउट जाएगा गैप खतम करेंगे तो का एक बनाएंगे और एक और यहीं से वापस उड़ जाएंगे जब हम हाँ फ्लावर बनाते हैं तो हम दो-दो फंदे छोड़ते हैं और जब उपर से नीचे तक आते हैं हम आदा फ्लावर इसे कंप्लीट करते हैं तो दो-दो फंदे हम इसमें एड़ करते होई चलते हैं बहुत सुन्दर हमारे फ्लावर की इसकी लोक आएगी यह देखें बिल्कुल हमारी यह लाइन से ऐसे लाइन मिली अब हमने इसकी हमारी चार रो कम्प्लीट हो गई अब हमने यह कलर लगाना है पिंक कलर तो एक पार मैं आपको दिखा दूँ फिर मैं इसे पूरा करके दिख चार, पांच, छे, साथ होगे हमारे फंदे तो हम आगे से लेंगे उससे पहले हम इसी कलर का फंदा उठाएंगे और इससे दूपाई करते के इससे क्या होगा फ्रेंड्स हमारा बिल्कुल भी बीच में गैप नहीं आएगा देखें दो फंदे हमने अड़ कर लिए और हम यहीं से मूण जाएंगे तो इसी तरीके से मैं इसमें दो फंदे एड़ करते हुए चार रो के बाद मैं आपना कलर चेंज करूँगी जो भी आगया आपने फंदा इसमें एड़ करना है उसी कलर से आपने उसको बनाना है बस इसी चीज का आपने ध्याम रखना है ये कर लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाऊंगे आगे हमें क्या करना है देखिए लास्ट के दो फंदे बचे हुए है और एक आमारी लाइन बची हुई है यह उपर का फ्लावर हमरा बनके कंप्लेट हो गया है तो इसको भी हम इसी तरीके से बनाके इसमें एड़ कर लेगे ज इतने भी फ्रेंट्स आपके पास फंदे हूँ हाफ फंदे लेके आप उपर ऐसे ही फ्लावर बना दीजिए और यहीं से वापस मुड़ जाएंगे यह देखिए ऐसे फंदा उठाने से कई भी हमारे फ्लावर में गैप नहीं रहता सिधी साइड से इस रोखों में कंप्लेट करूँगे यह देखिए कितने सुन्दर हमारी कली की शेप आई है उपर हमारे यह फ्लावर बन गया है अब देखिए क्या करेंगे अब दो तरह के हमारे फंदे हैं इसमें हाफ वाइट और हाफ पिंक हैं तो दूसरी कली की जब भी हम स्टार्टिंग करेंगे तो सब से पहले हम फ्रेंड्स यहां पे अपने सारे ही फंदे एक जैसे बना लेंगे पोर इरो हम ऐसे उल्टा उल्टा बना के कंप्लेट करेंगे और यह देखिए फ्रेंड्स कली और फ्लावर के बीच में भी आपको यहां पे गैप लगेगा तो देखिए इस गैप को भी आपने ऐसे ही खतम करना है एक फंदा उठाएंगे और यहां पे दुभाई कर देखिए नहीं तो यहां पे बीच में होल बन जाएगा है यह देखिए पूर रोहां इसी तरीके से बना लेगे अब हम इसे सेधी साइड से बनाएंगे पूरी रोह में उतार के कंप्लेट कर देखिए लाइन देखिए यहां पे हमारी तीन लाइन बन गई है एक बार और बन तो हर फ्लावर में यह हमारी चार लाइन या पर आएंगी बहुत सुन्दर इसके लूख आएगी देखिए कि अब देखिए एक दो और तीन तीन फंदे हम यह पर छोड़ देंगे कि तीन फंदे छोड़ने के बाद यहां से हम इसको बनाएंगे कि देखिए पूरी रो में एंड तक इसी तरीके से बनाके कम्पलीट करूँ यह देखिए तीन फंदे हमने इस साइड छोड़ दिये तोन्यों साइड हमारे तीन तीन फंदे छूट गई हैं ये रो मैं तीन फंदे मैं लास्ट के छोड़ दूगी वहां तक मैं इसी तरीके से इसे उन्टा उन्टा बनाके दूसरी के कले की फ्रेंड हमने स्टार्टिंग कर रखी है यहां पे हमारी चार लाइन बन गई है यहां पे फ्रेंड स्टार्टिंग में जब हम लास्ट में करेंगे तो यहां पे भी हमारी एक लाइन और बन जाएगी जब हम इस फ्लावर का एंड करेंगे और जैसे वाइट की है स्टार्टिंग में ही इसकी ये दो लाइन बन गई है और जो भी आप फंदा छोड़ो उनको आप ध्यान रखेगा इस साइड से उनको नहीं बनाना है यह देखे तीन फंदे छोड़े थे तो इनको हम नहीं बनाएंगे इस साइड से और यहां से हम और उतार लेंगे और यहां से मैं इसमें वाइट कलर लगाऊंगे यह देखेए छै फंदे हमारे इस कलर के हो गई हैं तो इसी तरीक्ये से आपने कलर चेंज करते हुए पहले कली बनानी है एक बार हम दो दो फंदे छोड़ते हैं फिर हम सोरी तीन तीन फंदे और फिर हम उपर फ्लावर बना लेंगे, बहुत ही सिंपल डिजाइन है, दूसरी कली के मैंने स्टार्टिंग कर दी, बिल्कुल सेम आपने इसी तरीके से इसको बनाना है, तीन पहले छोड़ देते, तीन हमने इस बार छोड़ दिये, और हम यहीं से वापस मुड़ जाएंग यह देखिए, इस तरीके से जैसे हमने नीचे कली बनाई थी, इसी तरीके से हम उपर भी बनाएंगे, फिर हम यह फ्लावर बना लेंगे, प्यारा सा सुन्दर सा, तो फ्रेंड्स मैं इसे कंप्लीट कर लेती हूँ, आप भी कर लीजी, कंप्लीट करने के बाद मैं इसके आ होती, आसान हाँ, आप एक बार इसको जुरूर ट्राई करना, और अगर आप कोई डिजाइन पसंद है, तो प्लीज इसे लाइक कर लीजिए, चैनल पे नई हैं, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिक आपको सबसे पहले मिले, तो मिलते हैं फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में नई डिजाइन के साथ, थैंक यू,